गुजरात अपने जीवंत अतीत के साथ भारत के एतिहासिक ताज में एक जवाहरात की तरह चमकता है। प्राचीन व्यापारियों, सुल्तानों और स्वतंतरता सेनानियों के पैरों के निशान गुजरात की धर्ती पर एक अमिट छाप छोड़ गए हैं। भारत के समरिध एतिहासिक आख्यान को जानने के इच्छुक किसी भी व्यक्ति के लिए गुजरात एक सम्मोहक यात्रा प्रदान करता है। इस लेख में हम गुजरात के इतिहास के तीन महत्वपून कालखंडों पर गौर करेंगे। सबसे पहले हम सिंधु घाटी सभ्यता में इसकी प्राचीन जड़ों का पता लगाएंगे। फिर हम गुजरात सल्तनत के उदय और उसके बाद मुगल प्रभाव को उजागर करेंगे। अंत में हम भारत के स्वतंतरता संग्राम में गुजरात की महत्वपून भूमिका पर प्रकाश डालेंगे। प्रत्येक खंड आकर्शक अंतर दिष्टी प्रकट करने और विचार को उत्तेजित करने का वादा करता है। जो आपको भारत के सांस्कृतिक और राजनीतिक परिद्रिश्य में गुजरात के अपार योगदान पर विचार करने के लिए प्रोथसाहित करता है। गुजरात का इतिहास दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ा है। यह प्राचीन समाज 2500 इसापूर्व के आसपास फला फूला और गुजरात इसके विस्तार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। आधुनिक गुजरात में स्थित लोथल शहर एक हलचल भरा बंदरगाह और व्यापार का केंद्र था। लोथल का उन्नत बंदरगाह उस समय के उलेखनीय इंजीनियरिंग कौशल का प्रमाण है जो सिंधु घाटी के लोगों के समुद्री कौशल को दर्शाता है। लोथल की खोजों से पता चलता है कि प्राचीन गुजरात नवाचार और व्यापार का केंद्र था। मन के, मिट्टी के बर्तन और उपकरण एक संपन्न अर्थ व्यवस्था का संकेत देते हैं। व्यापार मारगों पर शहर की रणनीतिक स्थिती ने दूर के क्षेत्रों के साथ आदान प्रदान की सुविधा प्रदान की, जिससे गुजरात की समरिधी में योगदान मिला। अन्य संस्कृतियों के साथ इस शुरुवाती संपर्क ने गुजरात की व्यापार की लंबी परंपरा की नीव रखी 1900 इसा पूर्व के आसपास सिंधु घाटी सभ्यता का पतन एक रहस्य बना हुआ है लेकिन इसकी विरासत गुजरात की संस्कृति को प्रभावित करती रहती है थल की शहरी नियोजन और जल प्रबंधन प्रणालियां राज्य के आधुनिक बुनियादी धांचे में परिलक्षित होती है अतीत और वर्तमान के बीच संबंध गुजरात के इतिहास का एक आकरशक पहलू है जो हमें प्राचीन सभ्यताओं के स्थाई प्रभाव की सराहना करने के लिए आमंत्रित करता है सिंधु घाटी सभ्यता में गुजरात की भुमिका इसके एतिहासिक महत्व को रेखांकित करती है जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम देखेंगे कि कैसे गुजरात प्राचीन चमतकारों से एक शक्तिशाली सल्तनत बन गया पंद्रहवीं शताब्दी ने गुजरात सल्तनत के उदय को चेहनित किया जफर खान मुजफर द्वारा स्थापित सल्तनत पश्चिमी भारत में एक दुर्जय शक्ति के रूप में उभरी सुल्तान महमूद बेगडा के शासनकाल में गुजरात ने वास्तुकला, कला और व्यापार में अभूत पूर्व व्रिध्धी देखी जामा मस्जिद और सरखेज रोजा जैसी स्थापत्य कलाएं सल्तनत की भव्यता का प्रमान है सोलहवी शताबदी में मुगल सामराज्य ने गुजरात पर अपना प्रभाव डालना शुरू कर दिया 15-17 में समराट अकबर द्वारा गुजरात के कबजे ने इस क्षेत्र को विशाल मुगल सामराज्य में मिला दिया मुगल संरक्षन ने भव्य इमारतों के निर्मान और कला और शिल्प के उतकर्ष को जन्म दिया मुगल प्रभाव जटिल डिजाइनों और परिश्कृत सौंदर्य शास्त्र में स्पष्ठ है खंड चार भारत के स्वतंतरता संग्राम में गुजरात की भूमिका ब्रिटिश ओपनिवेशिक शासन से भारत की स्वतंतरता की लड़ाई में गुजरात ने महत्वपून भूमिका निभाई यह राज्य महात्मा गांधी का परियाय है जो भारतीय स्वतंतरता आंदोलन के सबसे प्रभावशाली नेताओं में से एक है दांडी नमक मार्च जैसे आंदोलनों के दोरान उनके नेत्रित्व ने राष्ट्र को प्रेरित किया गुजरात अन्य प्रमुख नेताओं जैसे सरदार वल्लभभाई पटेल का भी घर था पटेल ने रियासतों को एक स्वतंतर राष्ट्र में एक ही कृत करने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई गुजरात के नेताओं के बलिदान और योगदान को सम्मानित करना आवश्यक है खंड पांच निशकर्ष गुजरात का लचीलापन और भावना गुजरात का इतिहास उसके लचीलापन और स्थाई भावना का प्रमान है सिंधु घाटी सभ्यता के प्राचीन चमतकारों से लेकर गुजरात सल्तनत की भव्यता और भारत के स्वतंतरता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका तक गुजरात लगातार भारत के एतिहासिक आख्यान में सबसे आगे रहा है प्रत्येक युग ने एक अमिट छाप छोड़ी है जो राज्जी की समरिध सांस्कृतिक और राजनीतिक विरासत में योगदान देती है जब हम इन एतिहासिक मील के पत्थरों पर विचार करते हैं तो यह स्पष्ट हो जाता है कि गुजरात की कहानी नवाचार, नित्रित्व और अटूट द्रिढ संकल्प की कहानी है बदलते समय के साथ तालमेल बिठाने और फलने फूलने की राज्जी की क्षमता प्रेणा का स्रोथ है इतिहास के माध्यम से गुजरात की यात्रा केवल अतीत की कहानी नहीं है बलकि एक जीवन्त विरासत है जो इसके वरतमान और भविश्य को आकार देती रहती है मैं आपको गुजरात के इतिहास पर अपने विचार और विचार साजह करने के लिए प्रोथसाहित करता हूँ आप भारत के सांस्कृतिक और राजनीतिक परिद्रिश्य में राज्य के योगदान को कैसे देखते हैं इतिहास से जुडने से हम अपने पूरवजों की जटिलताओं और उपलब्धियों की सराहना कर सकते हैं अपनी विरासत के साथ गहरा संबंध स्थापित कर सकते हैं गुजरात का लचीलापन और प्रेरग भावना इसकी जीवन्त संस्कृति, संपन अर्थ व्यवस्था और प्रगतिशील द्रिश्टिकोन में स्पष्ठ है जैसे ही हम भविश्य की ओर देखते हैं आईए हम गुजरात के सम्रिध अतीत से ताकत हासिल करें और इसकी उलेखनिय विरासत का जश्न मनाना और उसे संरक्षित करना जारी रखें दोस्तों, गुजरात की ताकत और जज़बा सिर्फ इतिहास की बातें नहीं हैं ये आज के गुजरात की कामयावी और भविश्य की उम्मीदों की जान है व्यापार का केंद्र होने से लेकर इंडस्ट्री में आगे बढ़ने तक गुजरात हर तरफ नए मिसाल कायम कर रहा है इस राज्य में भारत के कुछ सबसे बड़े इंडस्ट्रियल कॉम्पलेक्स, बहतरीन रिसर्च इंस्टिट्यूट्स और छोटे बड़े बिजनेस हैं अहम्दाबाद और सूरज जैसे शहर, आर्थिक गतिविधियों, संस्कृती और शिक्षा के केंद्र बन गए हैं गुजरात के आगे की सोच और बड़े सपनों का सबूत है, जो एक ग्लोबल, फाइनेंशिल और आईटी हब बनना चाहता है भविश्य की तरफ देखते हुए गुजरात सस्टेनेबिलिटी, डिजिटल बदलाव और ग्लोबल प्रतिसपर्धा पर ध्रान दे रहा है रिन्यूएबल एनरजी में, खासकर सोलर और विंड पावर में, गुजरात आगे बढ़ रहा है और एक हरे भरे और टिकाव भविश्य का रास्ता बना रहा है गुजरात की कहानी लगातार, विकास और बदलाव की कहानी है अपनी समरिध सांस्कृतिक विरासत को सहेचते हुए बदलाव को अपनाने की गुजरात की काबिलियत हम सभी के लिए प्रेरणा का स्रोथ है आपको क्या लगता है? गुजरात के भविश्य में क्या-क्या मील के पत्थर होंगे? अपने विचार कमेंट्स में जरूर शेयर करें भारत की विरासत और प्रगती की इस समरिध दुनिया से और भी दिल्चस्प कहानिया पाने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें